उन्होंने तोर पर राम पर शिंट कर दिया कि राम ने जो रच रखा है वही होगा क्या समझा जाए 오른ंज उन्होंसे राम चाहेंगे वही होगा तो अब समझ सकते हैं दोनों के राम तो एक ही है अलग अलगते नहीं है क्योंकि पहले जेडू के राम अलग हुआ एक है अब सबयान्से से बयान दे रहे थी बाद में से बातें बने लगी राम सभी के हैं अब यानि की डोंड्य का काम हो गया है तो राम है तो कल तक क्या है कई अब तूह काम है तो मेश हैं पट्टन कैसे के बात कि ज Guinness तो अभी आपको रावडी देवी का वास पर हैं अभी अब्दुलबारी सिद्धिकी पहुंचे हैं और साथी श्याम रजक पहुंचे हुए हैं जो लालु यादों से मुलाकात कर रहे हैं दूसरे तस्वीर हम कहेंगा अपने कैमरा परसन के दिखाने की यह तस्वीर छोड़ निकली और काफी दूर है क्योंके तो एक तरह से देखा जाए तो अभी वही है दस नंबर में अभी श्याम रजक और देखे रुके रुपेंद्र आपको रुकेंगे एक बड़ी खबर हम आपको दे दे पटना में बड़ी सियासी हलचल देखने को मिल रही एक बड़ी जा अभी जो बड़ी जानकारी मिल रही है वो ये कि बीजेपी बिहार के जो प्रदेश अध्यक्षन समराट चौदरी वो खुद जितन डाम मांजी के आवास पर पहुँच गए हैं तो जिस तरीके से सियासी हलचल है जो खबरे सामने आ रही है उसको लेकर के जितन डाम मांज जी के आवास पर पहुचे हैं बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष समराट चौदरी अलाकि कितनी देड़ तक मुलाकात होती है किस मामले में बात होती है तो बैठक के बात पता चलेगा लेकिन फिलाल जो जानकारी है वो यही कि जितन डाम मांजी के आवास पर पहुचे हैं प्रदेश अध्यक्ष बियार बीजेपी के समराट चौदरी और रुपेंद्र मारे साथ बने में रुपेंद्र देखिए समराट चौदरी जितन डाम मांजी के आवास पर पहुच गया और जितन डाम मांजी को लेकर के जिस तरीके के खबरें आ रही थी उसके बाद है यह सबसे बड़ी बात है कि जीता राम माजी से कॉंग्रिस ने रात में संपर्क साधा लेकिन जीता रामाजी ने उसका कोई जवाब अभी तक नहीं दिया है और जब यह खबरे देखिए जी पर चली जी बिहार पर चली एक तरह से खबर का असर है जी बिहार का कि खुद समरार चौधरी जो है अब जीता राम माजी के आवास पर पहुंच गए हैं तो यह चीजे हैं कि हम सबसे पहली खबर लाते हैं अपने दर्सकों को बताते हैं और कॉंग्रेस के साथ जैसी कतिवी दिया थी कॉंग्रेस ने बात करने का कोर्शिस किया बात भी हुई ले जो डिप्टी सीम बनेंगे साम तक सारा चीज किलियर हो जाएगा तो यह तमाम चीजे हैं क्योंकि बीजेपी जो है गटबंदन में खास तर पर गटबंदन में हर एक चीज बता कर चलती है और समरार चौधरी जो है इसके लिए वहां पर पहुंच आए जी रुपेंद्र जो सूत्रों के हवाले से खबर आई थी कि जितनराम मांजी को कुछ बड़ा ओफर किया गया लेकिन अभी जो सूत्रों के हवाले से खबर है कि जो डिप्टी सीम दोनों बनेंगे वो जो सूत्रों के हवाले से जो नाम सामने आई है वो कुछ और है तो क्या इसको लेकर के जितन राम मांजी कुछ इधर उदर कोई बात हो सकती है तेके जितन रामाजी कुछ इधर उदर नहीं करेंगे क्योंकि उनके साथ उनका एक बात करें तो संसद में जाने का उनकी खौई से कि वो रास्तवा या लोक्सभा में जाए और जहां तक बीजेपी की बात की जाए तो गया सीट वो अजनितिस कुमार एंडिये में आते और नहीं आते बीजेपी ने उनको गया सीट कह दिया था और वहां से उनके बेटे संतो सुमन चुनाव लड़ेंगे साथ ही बीजेपी ने जीतना माजी को रास्तवा भेजने के लिए भी कह दिया है तो साफत तर पर बीजेपी के तरफ से ओफर पहले ही दे दिया जा चुका है या आज का ओफर नहीं है ये पिछले चार पांच महीने पहले का ये ओफर है और खास तर पर बात की जाए जीतना माजी देखिए बीजेपी में एक खास्यत यह है कि जो भी गड़बंदन के दल है उनसे देखे चीजों को जो है वा शेयर करती है और यही कारण है कि समराठ चोहद्री जाकर ये बात सेयर करने गए हैं और जिस तरह से खबरे आई कि कॉंगर्श ने जितना माजी संपर्क साधा है और उस पर जो है वो गए है इससे पहले लालुयादों ने संपर्क साधा था जितना अच्छा-ईntर देखे ऐ खुर चाहिए तो एंकि रही हैं कि इंद करिया तो यहुषी पर नहीं होता है तो गनित के हिसाफ से देखा जाए तो ओवैसीर की पार्टी की एक बिधायक और जो है निर्दली एक बिधायक जो मंत्री है अभी के सरकार में सुमित सिंग उनको ले लिया जाए फिर कॉंग्रेस को ले लिया जाए लेफ्ट को ले लिया जाए आर्जेडी को ले लिया जाए तो तुछ तमाम को मिलाकर 120 सीटों होती है और 120 सीटों के बाद जो है यही कारण है कि बीजेपी भी है कमर कसके रखे हैं कि कहीं भी जो गड़बल होने की बात वह रही है दावा किया जा रहा है कि सरकार इधर से बनेगी तो उसके लेकर बीजेपी एक डम अपने जो भी गटबं जी के साथ है कि हो अंद समय मेरानीती में कुछ भी हो सकता है और जिताराम मां जी का जो है मोभं हो जा रहा है लगातार एक एक चीजों को देख रही है एक एक ची जो को मान रही है और यही कारण है कि बीजेपी के नेता नित्या नंद्राय हों या परदेश अध्याक्षों वो लोग संपर्क साद रहे हैं परदेश कुमार ने जितन राम मान जी को लेकर काफी कुछ कहा भी था तो क्या इन सब को लेकर बीजेपी जितन राम मान जी को लेकर चिंतित है या यह मुलाकात यूँ ही समझा जाए बीजेपी चिंतित है और खुद जितन राम माजी ने को 24 तारिक को भी बोला था जब जितन राम माजी ने कहा था कि खेला होगा और 25 के बाद जेडू और बीजेपी एक बाद आर जेडी और जेडू जो है वो अलग हो जाएगी तो साफ तोर पर जितन राम माजी ने कहा था 25 को खेला होगा और 25 को खेला जो सुरू हो गया तो देखा जाया सकता है कि जितन राम माजी साफ कह चुके हैं कि अभी हम बीजेपी के साथ हैं बीजेपी के आला कमान जो कहेंगे वही करेंगे बात कही जाए तो वो दिल्ली मे से बात किये थे हैं जिस समय यह बात सामने आई तो नित्यनंदराय गए हुए थे अभी कॉंग्रेस बात की है तो इस समय अब कुछ समरार चोजरी जो है वो गए हुए है तो साब्ता पर कहा जा सकता है चार विदायक है उनका महत्पूर्ण रोल है और यही कारण है बीजेपी अपने साथ जो है हमेशा लेकर चलना चाह रही है देकर उपेंदर राजनीती ऐसी चीज़े की जस्पल बदलाव होने वाला है कुछ बड़ा होने वाला उसके कुछ सेकंड पहले तक नेता यही कहते रहते हैं कि बाई सब कुछ ठीक है या बात की जाए तो अभी एक बज़े बैटक सुरू होगी और अब्दिल्वारी सिद्धी की पहुंच चुके हैं श्याम रजक जी पहुंच चुके हैं और अभी जो है लालुयादों से मुलाकात कर रहे हैं बाते हो रही हैं विदायक जो है अभी तीन से चार विदायक मैं मांगा गया था और चीजें इस पस्ट करने को कहा गया था लेकिन वह हुई नहीं है तो क्या यह ऐसी खबर आई है कि आज रेडी जो है अपने विदायकों को परेट करवा सकती है साफ तोर पर यह खबर है और खबर इसलिए है कि खुद यह कल मनुज जाने कहा था कि न आई झालत कि शुद जो है और राता हृँआ